Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं Commercial Law. Commercial Law का जो syllabus है ये B.Com, BBA और C.A Foundation के कोर्सेज को कवर करता है। तो हमारा सेकंड चैप्टर शुरू हो रहा है आज, Offer and Acceptance. तो आज की video में हम लोग करेंगे essentials of a valid offer. ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले offer होती क्या है? Offer एक तरह का प्रपोजल है। उस प्रपोजल को जब एक्सेप्ट किया जाता है तो वो क्या बनता है? एग्रीमेंट बनता है। ए ने offer की कि मैंने गुड्स सेल करनी है, बी ने एक्सेप्ट किया, ठीक है मैंने खरीदनी है। तो ए का प्रपोजल कब एग्रीमेंट बना? जब बी ने उसे एक्सेप्ट किया। अब जो offer है, offer हम कह सकते हैं कि it is the starting point of a contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, जैसा कि हमने लास्ट video में किया था कि इसेंशियल्स चाहिए, तो सबसे पहले क्या होना चाहिए? Offer होनी चाहिए। Offer होगी तो उसकी Acceptance होगी, Acceptance होगी तो एग्रीमेंट बनेगा। अब जो offer है, जब आप इसे डिफाइन करोगे तो डेफिनेशन बहुत ज़रूरी है। According to section 2 subsection A, when one person signifies to another his willingness to do or to abstain from doing anything, जब कोई एक पर्सन दूसरे पर्सन को अपनी विलिंगनेस, इच्छा शो कर रहा है कि मैं ये काम करना चाहता हूँ या ये काम नहीं करना चाहता हूँ, क्यों अपनी विलिंगनेस शो कर रहा है? To obtain the assent of that other person. वो अपनी विलिंगनेस इसलिए शो करना चाहता है क्योंकि वो दूसरे पर्सन के असेंट लेना चाहता है। असेंट मतलब स्वीकृति, यानी कि Acceptance लेना चाहता है। जब को वो पर्सन offer कर रहा है, वो इस तरह से offer कर रहा है कि दूसरा पर्सन उसे एक्सेप्ट करे, तो उसे वैलिड offer कहा जाएगा। ठीक है, अब ए जो है offer कर रहा है कि मैंने अपनी गुड्स सेल करनी है, बी एक्सेप्ट कर रहा है। यहाँ पे ए जो offer कर रहा है उसे हम क्या कहेंगे? ऑफरर। और जिसको offer की जा रही है उसे क्या कहा जाएगा? Offeree. Offeror is a person who makes the offer. Offeree is a person to whom the offer is made. ठीक है, तो यहाँ पे वो जो पर्सन offer कर रहा है वो क्या कर रहा है? वो अपनी विलिंगनेस शो कर रहा है कि मैं गुड्स सेल करना चाहता हूँ, मैं अपना घर सेल करना चाहता हूँ, मैं अपनी गाड़ी सेल करना चाहता हूँ। वहाँ पे वो क्या कर रहा है, विलिंगनेस शो कर रहा है टू do. किस लिए विलिंगनेस शो कर रहा है? टू do और not to do something, कुछ करने के लिए अपनी विलिंगनेस शो कर रहा है। किस लिए कर रहा है? To obtain the assent of other person, ताकि दूसरा पर्सन उसे जो है एक्सेप्ट कर सके। Now the person is how an offer is made. Offer किस तरह से की जाती है, how offer is made. ठीक है, offer हम किस तरह से कर सकते हैं, ये एक्सप्रेस भी हो सकती है, पहली बात तो इम्प्लाइड भी हो सकती है। एक्सप्रेस offer क्या है, जैसे ए बी को बोल के कह रहा है कि मैं जो अपनी कार सेल करना चाहता हूँ, ठीक है, ये होगी एक्सप्रेस offer. ठीक है, इम्प्लाइड offer क्या है, जिसमें बोल के या लिख के नहीं बताया जाता, बल्कि उसके बिहेवियर से या हम लोग कह सकते हैं इन्वायरमेंटल फैक्टर से पता चलता है। ठीक है, जब ए जो है, ए हम लोग ए जो है डॉक्टर के पास गया, किसके पास गया, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर के ट्रीटमेंट के लिए गया, तो वहाँ पे उसको कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप मेरे ट्रीटमेंट करो, I will pay you. ये इम्प्लाइड ही है कि अगर उसकी ट्रीटमेंट होगी then he will pay to the doctor. तो ये होगी इम्प्लाइड offer जो कि इन्वायरमेंटल फैक्टर से पता चलती है। जब ए, ठीक है ना, बोर्डिंग, बस की बोर्डिंग की है, बस पे चढ़ गया, तो वहाँ पे उसे बताने की ज़रूरत नहीं, I will pay for the ticket. Obvious है कि अगर उसने आ, सफ़र करना है he will have to pay. Point clear. पहले तो आ गया एक्सप्रेस offer क्या है, इम्प्लाइड offer क्या है। तो offer किस तरह से की जाती है, अगर हम एक्सप्रेस offer की बात करें, इम्प्लाइड offer करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है ना। तो जो एक्सप्रेस offer है वो टेलेक्स से हो सकती है, ठीक है, फैक्स मैसेज से हो सकती है, ईमेल से हो सकती है, ठीक है ना, तो थ्रू इंटरनेट हो सकती है। आजकल ये offer इस तरह से हो सकती है, ठीक है। पुराने टाइम में जो offer होती थी वो कैसे होती थी, थ्रू लेटर। पॉइंट क्लियर, ठीक है। आजकल वो काम कौन कर रहा है, ईमेल कर रही है, नेट कर रहा है, फैक्स, यहाँ ईमेल नहीं है वहाँ पे फैक्स और टेलेक्स करता है, ठीक है। Then point आ गया, offer किसको की जाती है, how offer is made, then to whom the offer is made. Offer किसको करनी है, टू हुम। हाँ जी, किसको करेंगे हम offer? अगर हम offer किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को कर रहे हैं, ठीक है, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को भी हो सकती है। ए ने offer किसको की है, बी को की है, तो इसे क्या कहा जाएगा, स्पेसिफिक offer कहा जाएगा। पर्टिकुलर पर्सन को करती, पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पर्सन को भी की है, उसे भी स्पेसिफिक offer कहा जाएगा।
ठीक है, पर अगर जो Offer है वो पब्लिक एट लार्ज की जाती है, public at large means general public को की जाती है, तो उसे क्या कहा जाएगा? जनरल Offer कहा जाएगा। ठीक है, अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन को या ग्रुप ऑफ पर्सन्स को की जाती है तो उसे स्पेसिफिक Offer कहा जाएगा। अगर पब्लिक एट लार्ज को की जाती है तो उसे जनरल Offer कहा जाएगा। ठीक है, अब अगर तो ए ने बी को Offer की है तो बी उसे एक्सेप्ट करेगा, कोई और कर ही नहीं सकता। पर अगर आप वो जनरल Offer है तो कोई भी उसे एक्सेप्ट कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग केस ले रहे हैं। हाँ जी, केस है Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. अब हुआ क्या, जो कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी है इसने कोई मेडिसिन बनाई, मेडिसिन बनाई इन्फ्लुएंजा की, और इसने एडवर्टाइज किया न्यूज़पेपर में कि हमारी जो मेडिसिन है अगर आप का, अ, हमारे इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग कंज्यूम करते हो फिर भी आपको इन्फ्लुएंजा होता है तो हम आपको हंड्रेड पाउंड जो है वो पे करेंगे। ठीक है, अब जो मिसेस कार्लिल थी उसने एडवर्टाइजमेंट पढ़ी, उसने क्या किया, according to the instructions of the company उसने मेडिसिन ली। मेडिसिन लेने के बाद भी उसको इन्फ्लुएंजा हो गया। अब हुआ क्या, जो कार्लिल थी उसको इन्फ्लुएंजा होने के बाद उसने कंपनी से पैसे डिमांड किए, तो कंपनी ने पैसे देने से मना कर दिया। ठीक है, तो कोर्ट ने क्या डिसीजन लिया, कोर्ट ने डिसीजन लिया कि जो मिसेस कार्लिल है she can recover the amount because it was a general offer. General offer can be accepted by any person, कोई भी उसे एक्सेप्ट कर सकता है। क्लियर है जी। तो ये हमने किया कि Offer कैसे की जाती है और टू हुम, किसको की जा सकती है। अब हम करेंगे what are the essentials of a valid offer. Essentials of a valid offer. Offer must be capable of creating legal relationship. जब भी कोई एक पर्सन Offer करता है तो सबसे पहले इसेंशियल क्या है वैलिड Offer की, जो Offer की जाती है वो इस तरह से की जाए ताकि दो पार्टीज के बीच में लीगल रिलेशन, अ, जो है क्रिएट हो। ठीक है, जैसे हमने शुरू में किया था कि ए जो है बी को इनवाइट कर रहा है डिनर पे, बी ने उसे एक्सेप्ट कर लिया। अब बाय चांस बी नहीं पहुँचा तो क्या ए उसे स्यू कर सकता है? नहीं कर सकता। तो यहाँ पे जो Offer और Acceptance हुई है that is not to create the legal relationship. तो दो पार्टीज में लीगल रिलेशन का होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी वो वैलिड Offer बनेगी। ठीक है, अब इसमें हम लोग केस ले सकते हैं वेलफेयर वर्सेस वेलफेयर का, जो हमने इसेंशियल्स में किया था ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट।
तो वेलफेयर, अ, जो है वो सेलोन में काम कर रहे हैं, ठीक है, जॉब उनकी सेलोन में है, उनकी वाइफ जो है वो इंग्लैंड में रह रही है। तो, अ, यहाँ पे मिस्टर वेलफेयर ने उनको कहा है कि, अ, मैं जो है आपको हर मंथ थर्टी पाउंड जो है सेंड किया करूँगा। मिसेस वेलफेयर कहते ठीक है। कुछ देर तो मिस्टर वेलफेयर ने थर्टी पाउंड सेंड किए, उसके बाद उन्होंने सेंड करने बंद कर दिए। मिसेस वेलफेयर ने उनको स्यू किया। अब कोर्ट ने ये डिसीजन लिया कि जो आपको Offer की गई थी that was not a legal, ठीक है, वो सोशल रिलेशनशिप की वजह से की गई थी, तो यहाँ पे मिसेस वेलफेयर मिस्टर वेलफेयर को स्यू नहीं कर सकती। तो कहने का मतलब ये है कि अगर Offer ही लीगल रिलेशन के लिए नहीं होगी, लीगली इन्फोर्सेबल नहीं होगी, तो वो कॉन्ट्रैक्ट भी लीगली इन्फोर्सेबल नहीं होगा। पहली कंडीशन है जो Offer की जाती है that must be to create the legal relation. Second है offer must be certain, definite, not vague. कहने का मतलब ये है कि जो Offer की जाती है वो सर्टेन होनी चाहिए, उसमें सर्टेनिटी होना बहुत ही ज़रूरी है। अब हुआ क्या है, ए कहता है कि मैं, अ, केस दिया हुआ है हमें टेलर वर्सेस पॉटिंगटन का, ठीक है जी। तो ए कहता है मैं आपका घर किराए पे लूँगा, ठीक है, बी का घर मैं किराए पे लूँगा, और उसने ये भी कह दिया कि मैं तीन साल के लिए लूँगा, और ये भी बता दिया कि जो रेंट है वो एट्टी फाइव पाउंड पर एनम होगा। पर उसने कंडीशन क्या रखी है कि जो घर है that should be, जो ड्राइंग रूम है that should decorated according to the present style, ठीक है, अकॉर्डिंग टू प्रेजेंट स्टाइल। बड़ी मतलब सिंपल सी उसने, अ, वैसे तो कंडीशन रखी है, पर यहाँ पे कंडीशन रखी क्या है कि according to present style drawing room must be according. अब जो ड्राइंग रूम है, आप जिसके भी घर पे जाओगे सबके जो है उनकी डेकोरेशन अलग तरह से हुई है, वहाँ पे कोई प्रेजेंट स्टाइल का मायने नहीं है, मीन सर्टेनिटी नहीं है, डेफिनेट नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो Offer की गई है that is not certain, ठीक। तो सर्टेनिटी होनी बहुत ज़रूरी है। आप प्रेजेंट स्टाइल के या तो वो उसके पिक दिखा दे कि हाँ भाई इस तरह का होना चाहिए, तो, तो मतलब वो उसके अकॉर्डिंग कर देगा, but what is the according, what is the present style, तो यहाँ पे डेफिनेट नहीं है, सर्टेनिटी नहीं है, तो ये वैलिड Offer नहीं होगी। पॉइंट क्लियर है? तो मतलब कि जो Offer है वो सर्टेन होनी चाहिए और डेफिनेट होनी चाहिए, ठीक है। Offer must be communicated to the offeree. जब तक उसको पता ही नहीं होगा कि Offer की गई है तो वो एक्सेप्ट कैसे करेगा। तो ऑफररी को पता होना चाहिए कि Offer क्या है, बिना Offer के कम्युनिकेशन के वो उसे एक्सेप्ट भी नहीं कर सकता।
अब केस है लालमैन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो लालमैन शुक्ला है, तो हुआ क्या कि यहाँ पे उसने अपने सर्वेंट को भेजा है कि उसका जो नेफ्यू है वो गुम गया है, ठीक है, मिसिंग है, जाओ जाके उसको ढूंढ के लाओ, ठीक है। अब सर्वेंट जो है अपने ओनर के कहने पे उसके नेफ्यू को ढूँढने चला गया। इन बिटवीन क्या हुआ, ओनर ने अनाउंस कर दिया कि जो भी मेरे नेफ्यू को ढूंढ के लाएगा मैं क्या करूँगा, उसको एक रिवॉर्ड दूँगा, ठीक है। अब जो सर्वेंट था, सर्वेंट को इस offer का पता नहीं है, सर्वेंट जो है उसके नेफ्यू को ढूंढ के ले आया। जब वो नेफ्यू को ढूंढ के लाया तो वो ओनर से कहने लगा कि आप मुझे रिवॉर्ड दो। अब ओनर ने कहा मैंने तो तुझे जो है रिवॉर्ड offer ही नहीं किया, ठीक है। तो क्या सर्वेंट ऑनर से रिवॉर्ड क्लेम कर सकता है? नहीं कर सकता। यहाँ पे पॉइंट ये है कि अगर कोई offer की जाती है तो ऑफररी को कम्युनिकेट होनी बहुत ही ज़रूरी है, उसको पता होना चाहिए कि ये offer की गई है। तो बिना offer कम्युनिकेशन के वो एक्सेप्ट नहीं होगी, तो वो लीगली इन्फोर्सेबल भी नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब भी आप किसी को offer करते हो, offer दूसरे की असेंट की मतलब इस तरह से की जानी चाहिए कि दूसरा पर्सन उसे एक्सेप्ट कर ले, ठीक है। मतलब उसकी इस तरह से आप offer करोगे, जब भी ए बी को offer कर रहा है वो इस तरह से offer कर रहा है कि बी उसे एक्सेप्ट कर ले। जस्ट किसी को इंफॉर्मेशन देनी है ना कि वो थर्ड पर्सन जो है वो अपना घर बेच रहा है, वो थर्ड पर्सन जो है इस चीज़ में डील कर रहा है, that is not a valid offer. Offer इस तरह से होनी चाहिए कि सेकंड पार्टी जो है उसको एक्सेप्ट कर सके, ठीक है। Offer में भी कंडीशनल, जब भी हम किसी को offer करते हैं तो वो offer कंडीशनल हो सकती है, हो सकती है, ठीक है। अब जो सेकंड पार्टी है जिसने उस offer को एक्सेप्ट किया है तो ये माना जाएगा कि उसने उन कंडीशंस को भी एक्सेप्ट किया है, ठीक है। बाद में आप ये एक्सक्यूज़ करते हो कि मुझे पता नहीं था, मैं मैं ठीक है, मैं पढ़ नहीं सकता, तो वो गलत बात है। हुआ क्या, Thomson versus Thomson versus L M and S railway company का केस है, ठीक है। इसमें जो टी है वो पढ़ नहीं सकता, थॉमसन जो है पढ़ नहीं सकता, ठीक है। उसने एक रेलवे से टिकट ली, ठीक है। अब टिकट के ऊपर लिखा था फॉर कंडीशन सी बैक, ठीक है। उनमें कंडीशन थी कि जो पर्सनल इंजरीज है उसके लिए रेलवे जो है रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी, ठीक है। वो कंडीशन लिखी हुई है रेलवे टिकट पे। अब टी ने क्या हुआ, बाय चांस टी जो है इंजर्ड हो गया रेलवे एक्सीडेंट में, तो टी जो है रेलवे कंपनी से डिमांड कर रहा है कि मेरी इंजरी की पेमेंट करो, ठीक है, या उसको कंपनसेट करो। अब पॉइंट ये आता है, रेलवे वाले कहते कि हमने जो है टिकट पे कंडीशन लिखी थी, तो टी कहता है कि I couldn't read, मैं पढ़ ही नहीं सकता, तो मैंने वो कंडीशन नहीं पढ़ी। अब यहाँ पे टी पढ़ नहीं सकता, टी ने कंडीशन पढ़ी नहीं है, टी ने कंडीशन देखी नहीं है, ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। जब उन्होंने कंडीशनल offer की है, टी ने टिकट ली है, तो he will have to fulfil the condition. Point clear. तो यहाँ पे रेलवे कंपनी जो है वो लाइबल नहीं होगी। Offer should not contain a term the non compliance of which would amount to acceptance. Offer में कोई ऐसी टर्म नहीं होनी चाहिए जिसका मतलब कि Acceptance है, ठीक है। अब ये कैसे, जैसे ए बी से कह रहा है, ठीक है, I offer to sell my house, एक तरफ तो वो offer कर रहा है, I offer कि मैं अपना घर बेचना चाहता हूँ, ठीक है, फोर रुपीज़ फोर्टी लाख, ठीक है। साथ ही वो कहता है if I do not receive any reply, अगर मुझे तेरी ओर से कोई जवाब नहीं आया अप टू मंडे, मंडे तक कोई जवाब नहीं आया, तो मैं ये समझूंगा कि वो जो घर है तुम खरीद रहे हो। अब हुआ क्या कि बाय चांस बी ने कोई आंसर नहीं दिया या उसको offer नहीं पता चली या उसको आंसर देने का टाइम नहीं मिला, तो इसका मतलब बी ने एक्सेप्ट कर लिया नहीं, तो ये रॉन्ग है। Offer इस तरह से नहीं होनी चाहिए, the non compliance of which would amount to acceptance. Acceptance clear होनी चाहिए। अगर मैं offer कर रही हूँ, आपने कोई चीज़ एक्सेप्ट करनी है तो आपने क्लियरली Acceptance मेंशन करनी है, ये नहीं कि मैं offer में ही कह दूँ अगर आप आंसर नहीं दे रहे हो तो it means कि you have accepted. Point clear. Then last point है lapse of an offer. Offer कब खत्म होती है? Lapse of an offer, offer कब खत्म होगी? ठीक है, जब वो offer एक्सेप्ट हो जाएगी तो offer ख़त्म हो जाएगी। Offer को जब कोई पर्सन एक्सेप्ट कर लेगा offer ख़त्म, ठीक है, एक्सेप्ट होगी तो वो क्या बन गई, एग्रीमेंट बन गई। पहला पॉइंट तो पॉजिटिव पॉइंट आ गया। Second, if it is not accepted, offer ख़त्म। ठीक है, मैंने आपसे कहा था कि मुझे दो दिन के अंदर आ-, आप आंसर दोगे, अगर आपने दो दिन के अंदर आंसर नहीं दिया तो offer ख़त्म है। ठीक है, अगर मतलब टाइम दिया तो टाइम के अंदर, अगर कोई टाइम नहीं दिया तो रीजनेबल टाइम। ठीक है ना, ये थोड़ी कि मैंने आपको offer किया है, छः महीने हो गए आपने कोई जवाब नहीं दिया तो आप बाद में कहते हो आपने तो जी हमें offer किया था, so that, uh, is not a offer.
ठीक है, then आ गया कि अगर Offer, मैंने आपसे कोई Offer की, आपने मुझे आगे काउंटर Offer कर दी। अब काउंटर Offer क्या है कि जैसे ए बी से कहता है कि मैंने अपना घर बेचना है, कितने का बेचना है, फोर्टी लाख रुपीस का बेचना है। अब बी कहता है नहीं मैंने आपका घर थर्टी फाइव लाख रुपीस में खरीदना है, तो बी ने एक्सेप्ट नहीं किया, बी ने क्या किया है, काउंटर Offer किया है। तो अगर एक Offer के बदले काउंटर Offer हो जाए तो ये जो Offer है वो ख़त्म हो जाती है। क्या होगी, लैप्स ऑफ Offer हो जाएगी। ठीक है, बाय रेवोकेशन भी है। बाय रेवोकेशन कैसे है, जैसे ए ने कोई चीज़ आपको Offer की है, ठीक है, बाद में ए बी से कहता है नहीं मैं जो है अपनी वो Offer वापस ले रहा हूँ, ठीक है ना, अब मैंने अपना जो है विचार चेंज कर लिया है, तो यहाँ पे भी जो ए की Offer है वो ख़त्म हो जाएगी। कैसे ख़त्म होगी, क्योंकि उसने उसे क्या किया, रिवोक कर लिया। यहाँ पे क्या हो गया, काउंटर Offer होगी। यहाँ पे क्या हुआ कि नो एक्सेप्ट नहीं हुई। ठीक है, तो इन केसेस में Offer क्या हो जाएगी, अपने आप ख़त्म हो जाएगी, जिसे हम लैप्स ऑफ Offer भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आ गया, invitation to offer is not offer. Mere invitation, किसी को इनविटेशन सेंड करना Offer करने के लिए, that is not a offer. ठीक है, अगर कोई न्यूज़पेपर में हम ऐड देते हैं, ठीक है ना, भी आओ आके यहाँ पे ऑक्शन कर हो जाएगी, तो सिर्फ ऐड देना, just to inform the other person, just to invite is not a valid offer. यहाँ पे एग्जांपल विंडो ड्रेसिंग का भी आता है, जो शॉप्स होती हैं, ठीक है, बड़े-बड़े शोरूम होते हैं, वहाँ पे जो विंडो ड्रेसिंग की होती है, तो विंडो ड्रेसिंग कोई Offer नहीं है, वो जस्ट इनविटेशन टू Offer है। वो एक इनवाइट कर रहे हैं आपको कि आओ हम आपको इस तरह के प्रोडक्ट, अ, क्या करेंगे, Offer करेंगे। That is only invitation to offer. फिर जब आप शॉप में जाते हो, शोरूम में जाते हो, तो जो ऑनर होता है वहाँ पे आपको Offer करता है प्रोडक्ट्स, then आप उसकी Acceptance करते हो। समझ के, that is only invitation to offer is not a valid offer. ठीक है, तो इसेंशियल्स यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। बड़ा आपका 15 मार्क्स का बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है इसका। ठीक है, तो Offer के साथ ही शॉर्ट आंसर टाइप में आप कह लो कि ये पॉइंट्स आते हैं, what is a standing offer या ओपन Offer क्या है, स्टैंडिंग Offer या ओपन Offer क्या है। ठीक है, जैसे रेलवे कंपनी है, रेलवे कंपनी को रेलवे के लिए कोल की ज़रूरत पड़ती है। अब उसे, अ, जो है, टाइम टू टाइम जो है कोल परचेज करना होता है। तो ये थोड़ी है कि वो जो कोल कंपनी के साथ वो बार बार ऑफर करेगी वो दूसरी एक्सेप्ट करेगी, या कोल कंपनी ऑफर करेगी ये एक्सेप्ट करेगी। एक बार जो है कंपनी ऑफर करती है और दूसरी कंपनी उसे एक्सेप्ट कर लेती है, और ये जो ऑफर होती है स्टैंडिंग ऑफर है। फिर क्या होता है, टाइम टू टाइम उसी प्राइस पे एक कंपनी ऑर्डर प्लेस करती है और दूसरी कंपनी उसको डिलीवर करती है। तो इसे बोलते हैं स्टैंडिंग ऑफर, जिसके लिए बार बार एग्रीमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, बार बार ऑफर करने की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ हमें पता है कि हमें कॉन्टीन्यूसली रिक्वायर्ड है, एक बार उसे ऑफर किया जाता है और then उसके, उसके बाद सिर्फ ऑर्डर ही प्लेस किया जाता है, उसे कहते हैं स्टैंडिंग ऑफर। काउंटर ऑफर तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि काउंटर ऑफर होती है जैसे ए ने कुछ आपको ऑफर किया, ठीक है, ए ने ऑफर किया कि मैं जो गुड्स हैं वो टेन लाख रुपीस में सेल करना चाहता हूँ। बी कहता है नहीं, ये चीज़ तो मैं नाइन लाख रुपीस में बाय करूँगा। अब जो ए की ऑफर है वो ख़त्म होगी, बी की क्या होगी, काउंटर ऑफर होगी। अब जो बी ने ऑफर किया अगर ए को एक्सेप्टेबल होगा तो ए एक्सेप्ट करेगा। अब ए ऑफरर नहीं है, ए क्या है, ऑफरर ही है, इसे बोलते हैं काउंटर ऑफर। एक होती है क्रॉस ऑफर। क्रॉस ऑफर क्या है, जैसे कोई एक चीज़ है, ए ने गुड्स सेल करनी है, ए कहता है कि मैं गुड्स सेल करना चाहता हूँ। ये तब की बात है जब बाय लेटर्स जो है ऑफर Acceptance होती थी। अभी ईमेल में भी ऐसे हो सकता है कि ए जो है ऑफर कर रहा है गुड्स सेल करने की, उन्हीं चीज़ों को उसी रेट पे बी ऑफर कर रहा है परचेज करने के लिए, इसे कहेंगे क्रॉस ऑफर। इधर ये ऑफर कर रहा है, सेम चीज़ ही बी ऑफर कर रहा है ए को, तो this is called cross offer. दोनों में डिफरेंस पता चल गया। ये सेम टाइम पे सेम प्रोडक्ट के लिए ऑफर हो रही है बाय बोथ द पार्टीज, और इसमें एक पार्टी ने ऑफर की है, दूसरी पार्टी ने उस ऑफर को रिजेक्ट करके अपनी ओर से नई ऑफर की है, इसे काउंटर ऑफर कहा जाता है। कम्युनिकेशन ऑफ स्पेशल कंडीशंस हमने शुरू में किया है, तो एक कह सकते हैं फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है और इसकी नॉलेज होनी भी ज़रूरी है। तो कम्युनिकेशन ऑफ स्पेशल कंडीशंस का मतलब है कि जब हम ऑफर करते हैं विद कंडीशंस, ठीक है, तो मैंने कहा था कि जो पर्सन एक्सेप्ट करेगा तो ये माना जाएगा कि उसने कंडीशंस को भी एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है ना, यही पॉइंट किया था हमने। तो यहाँ पे केस आ रहा है कि पर इसमें खास बात ये है कि जो भी स्पेशल कंडीशंस हैं वो स्पेशली क्लियर होनी चाहिए, प्रिंट होनी चाहिए ऑन the, मतलब कि जो भी आप ऑफर कर रहे हो ऑफर लेटर पे।
ठीक है, तो केस है हैंडरसन वर्सेस स्टीवेंसन का। उसमें क्या है कि पी ने एक स्टीमर टिकट बाय की है, ठीक है, जिस पे सिर्फ उस जगह का नाम लिखा हुआ था, that was Dublin to Whitehaven, कि हम लोग यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, पर जो कंडीशंस थी वो कहीं भी मेंशन नहीं की हुई थी। सिर्फ ऑन the back जो है उस टिकट के बैक पे लिखी हुई थी कंडीशन, जिसमें कहा था कि जो है, अ, ये जो ट्रैवलिंग है it will not be, uh, liable for any injury और लॉस। अब पी ने जो है टिकट तो बाय की, उसने टिकट के फ्रंट पे देखा, उसने टिकट के बैक पे कंडीशन को नहीं देखा, ठीक है, ना ही वहाँ पे कोई इंडिकेशन था कि सी बैक। अब हुआ क्या, पी का जो लगेज था that was lost, तो उसने कंपनी पे क्लेम किया। तो यहाँ पे कंपनी लाइबल होगी। क्यों लाइबल होगी? क्योंकि उसने जो कंडीशंस थी वो उसकी कोई क्लियर कट इंफॉर्मेशन नहीं थी, ठीक है, दे वर नॉट विजिबल, ठीक है। अगर वहाँ पे लिखा होता, अगर वहाँ पे लिखा होता फॉर कंडीशन सी बैक, ठीक है, वी कंडीशंस जो हैं on the back of the ticket है, आप वहाँ पे देखो, in that case company will not be liable, ठीक है, फॉर कंडीशंस सी बैक। अब हुआ क्या, Parker versus South Eastern Railway Company का केस है। पी ने अपना बैग जो है क्लॉक रूम में जमा करवाया, ठीक है, कहाँ पे, क्लॉक रूम में जमा करवाया और उस पे टिकट ली, टिकट पे लिखा था सी बैक और बैक पे वहाँ पे कंडीशन थी कि कंपनी जो है किसी भी लॉस के लिए लाइबल नहीं होगी, और उन्होंने वो जो नोटिस था वहाँ पे हैंग भी किया हुआ था, ठीक है। तो अब यहाँ इस केस में हुआ क्या कि उसका बैग जो था that was lost, bag lost हो गया। यहाँ पे ज-, जो है कंपनी लाइबल नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कंपनी ने क्या किया, कंडीशंस जो है उसको क्लियरली मेंशन किया था, ठीक है। अब कंडीशंस मेंशन की गई हैं, पूरा इंडिकेशन भी दिया गया है, फिर भी अगर कोई पर्सन ये कहता है कि मैंने जो है कंडीशंस नहीं पढ़ी because I couldn't read, तो यहाँ पे कंपनी लाइबल नहीं होगी, ठीक है। तो ये केस है Thomson versus land London Midland and Scottish Railway Company का। तो कोई इलिटरेट लेडी थी, उसने टिकट ली है रेलवे कंपनी की, वहाँ पे लिखा था फॉर कंडीशन सी बैक, ठीक है, उसमें था कि रेलवे कंपनी जो है पर्सनल इंजरीज के लिए लाइबल नहीं है, ठीक है। अब हुआ क्या, वो जो लेडी थी उसकी पर्सनल इंजरीज होगी ड्यू टू रेलवे एक्सीडेंट। अब उसने जो है अमाउंट क्लेम की है तो रेलवे कंपनी लाइबल नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि उसने जो टिकट है वहाँ पे कंडीशन लिखी हुई है, अब अगला पॉइंट ये आता है कंडीशंस का कि अगर वो जो कंडीशन दी गई है that should be integral part of the contract, integral part of the contract. जब कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, जैसे हमने अभी जितने भी तीन केसेस किए हैं, तीनों केसेस टिकट वाले किए हैं, तो पहले केस में क्या था कि टिकट की बैक पे मेंशन था, फ्रंट पे कुछ मेंशन नहीं था, तो उस केस में they will have to pay the damages, ठीक है। और दूसरे दो केसेस में फ्रंट में लिखा हुआ था, so they will not be liable. अब पॉइंट आता है, अ, कि इंटेग्रल पार्ट का होना ज़रूरी है, ठीक है। अब पी एंड हर हस्बैंड, उन्होंने एक कमरा जो है होटल का किराए पे लिया, उन्होंने जो है वीक का रेंट भी एडवांस में पे कर दिया, ठीक है। रेंट पे करने के बाद जब उन्होंने रूम की, अ, चार्ज लिया तो वहाँ पे लिखा हुआ था on the walls of the room कि कंपनी जो है, सॉरी होटल जो है that will not be liable for any theft और लॉस और डैमेज, ठीक है। अब हुआ क्या कि वहाँ पे क्या होगी, थेफ्ट होगी, रात को चोरी होगी, तो यहाँ पे क्या होटल जो है लाइबल होगा? Yes it will be liable, because यहाँ पे जो कंडीशन लगाई गई थी not at the time of the contract, उनको अवेयरनेस नहीं थी, बाद में पता चली, तो जब, अ, हमें कंडीशन पहले पता ही नहीं है तो वो कंडीशन एक्सेप्ट नहीं होगी, ठीक है जी। तो आपका जो क्वेश्चन बनता था essentials of a valid offer, वो तो पहले हम कर ही चुके हैं, ये हमने छोटे-छोटे पॉइंट्स किए हैं जो उसके साथ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में कहीं भी आ सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने साथ-साथ पढ़ना है, अच्छे से इसकी तैयारी करनी है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.